आप सभी बहुत अच्छे होंगे, ऐसी मेरी कामना है, और आप सभी स्वस्थ रहें और आगे पढ़ते रहें, हिंदी सीखते रहें। और इसी हिंदी सिखाने के क्रम में मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ Bhasha aur vyakaran का भाग आठ। और इसमें आज हम जानेंगे वर्णों के अन्य प्रकार के बारे में, जो कि है अल्पप्राण और महाप्राण। अल्पप्राण और महाप्राण। प्राण मतलब वायु जो हमारे मुख से निकलती है, प्राण वायु। क्योंकि देखिए हर व्यक्ति कैसे जिंदा है, तो हवा पे जिंदा है, यानी कि ऑक्सीजन पे जिंदा है। और हवा की जो मात्रा हमारे मुख से निकलती है उसी के आधार पे, यानी कि वायु प्रक्षेपण के आधार पे, वायु प्रक्षेप, वायु प्रक्षेप के आधार पे, आधार पर, आधार पर वर्ण दो प्रकार के, दो प्रकार के हैं। पहला है अल्पप्राण, पहला क्या है? अल्पप्राण, और दूसरा है महाप्राण। अल्पप्राण और महाप्राण। अब ये समझते हैं कि आखिर अल्प प्राण क्या है। अल्प मतलब होती, होता है थोड़ा या थोड़ी, यानी कि ऐसे वर्ण, अल्प प्राण की अगर परिभाषा हम लोग समझें तो ये क्या होती है, अल्प प्राण ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में, जिनके उच्चारण में क्या होता है कि कम मात्रा में हवा निकलती है। ध्यान दीजिए कि ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में श्वास के दौरान, यानी कि श्वास पूरब, श्वास पूरब मतलब होता है जैसे कि सांस लेते हैं और निकलती है, यानी फेफड़े से जाना हवा जब निकलती है या मुंह से जब हवा आ, आती है उसी के द्वारा तो हम बोलते हैं। तो जब मुंह से कम हवा निकलती हो और ह की हकार, हकार की ध्वनि यानी कि ह के जैसे ध्वनि नहीं आती तो उसको हम कहते हैं अल्प प्राण। यानी कि इसको ये समझिए कि उच्चारण में कम मात्रा में वायु निकलती है और हकार की ध्वनि नहीं आती। कहने का मतलब क्या है? वायु इसमें जब बोलने के समय में क्या होता है कि कम मात्रा में हमारे मुख से हवा निकलती है। वायु यानी कि हवा, यहाँ पे वायु के जगह पे आसान अगर इसे हम कहें तो यह है हवा। हवा हमारे मुख से कम मात्रा में निकलती है और इसमें हकार की ध्वनि नहीं होती है। यानी कि जैसे कि उदाहरण के लिए आप बोलते हो क, क, लेकिन अगर आप बोलो ख, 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 ह के जैसे, जैसे ह बोलने में आवाज़ निकलती है वैसे ही हल्की सी आवाज़ जो है ना वैसी ही निकलती है, तो उसको कहते हैं हकार की ध्वनि। तो इसमें क्या होता है कि जो आपको मैंने पढ़ाया था पिछली वीडियो में, आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं, वर्गीय व्यंजन यानी कि स्पर्श व्यंजन, कवर्ग से पवर्ग तक यानी कि क से लेके म तक। तो प्रत्येक वर्ग का इसमें कौन-कौन से शामिल हैं वर्ण, तो प्रत्येक वर्ग का, प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण, पांचवा वर्ण तथा अंतस्थ, अंतः अस्थ, अंतः अस्थ व्यंजन इसमें शामिल हैं, अंतस्थ व्यंजन शामिल हैं। जैसे देखिए प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा, जैसे कवर्ग का पहला क्या है क, तीसरा वर्ण क्या है ग, और पांचवा क्या है व, और चवर्ग का च, फिर क्या है ज और य, ट, ड और ण, त, द और न, प, ब और म। इसके बाद अंतस्थ, अंतस्थ व्यंजन चार हैं, तो य, र, ल, व। ये क्या है? ये सभी के सभी अल्पप्राण वर्ण कहलाते हैं, अल्पप्राण कहलाते हैं। अब इसके बाद आती है बात महाप्राण। महाप्राण तो इसका तो इसकी परिभाषा तो स्पष्ट है कि इसमें कम मात्रा में हवा निकलती है, हकार की ध्वनि नहीं होती है, तो इसका उल्टा कर दीजिए, इसमें इसके तुलना में हवा ज़्यादा मात्रा में बाहर आती है और हकार की ध्वनि उत्पन्न होती है। ये जो है ना क्या है, प्रत्येक वर्ग का, प्रत्येक वर्ग का दूसरा और दूसरा और चौथा वर्ण, चौथा वर्ण और साथ ही आप क्या कह सकते हो, चौथा वर्ण तथा ऊष्म व्यंजन, ऊष्म व्यंजन जो है ना वो क्या है, महाप्राण कहलाते हैं। महाप्राण फिर से ध्यान से समझिए, इसी का उल्टा, कम मात्रा में हवा निकलती है यहाँ, तो यहाँ पे अधिक मात्रा में हवा निकलती है, हकार की ध्वनि नहीं आती है तो यहाँ हकार, हकार की ध्वनि उत्पन्न होती है। इसमें प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण और उष्म व्यंजन शामिल है। जैसे देखिए प्रत्येक वर्ग का, जैसे कवर्ग का दूसरा क्या है, ख, फिर चौथा क्या है, घ, घ, घ। ध्यान समझिएगा तो ह के जैसी आवाज़ आती है, ह लास्ट में ऐसा लगता है जैसे कि ह भी बोल रहे हैं, हकार उत, के उत्पन्न हो रहा है। इसी तरीके से अगर च की बात करें तो छ, झ, ठ, ढ। फिर तवर्ग की अगर बात करें तो थ और ध, द तीसरा है तो द के बाद चौथा क्या हो जाएगा, ध। प पहला है, फ क्या है, दूसरा है, तो दूसरा और चौथा यहाँ पे लिखा हुआ है, तो दूसरा और चौथा वर्ण, तो दूसरा वर्ण है फ, प वर्ग का, और चौथा वर्ण है भ। और उष्म व्यंजन, उष्म व्यंजन यानी कि तीनों स, जैसे ये तालव्य श, तालव्य श, श और मूर्धन्य श और दंत स, दंत्य स और ह, ये सारे क्या हैं? महाप्राण हैं। तो ये तो मैंने आपको बताया अल्प प्राण और महाप्राण के बारे में मैंने आपको जानकारी दी। अब हम लोग समझते हैं मात्रा क्या होती है, मात्राओं के बारे में भी जानते हैं और मात्राओं का प्रयोग क्या होता है और कैसे प्रयोग करते हैं, आखिर इसका सही तरीका क्या है, इस चीज़ को अब हम जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर मात्रा क्या होती है। तो जब मात्रा की हम बात करते हैं तो मात्रा, मात्रा होती है, मात्रा किसे कहते हैं? तो स्वर के, स्वर के लिए, स्वर के लिए प्रयोग किए जाने वाले चिन्ह, किए जाने वाले चिन्ह क्या कहलाते हैं? क्या कहलाती है? मात्रा कहलाती है। स्वर के लिए प्रयोग किए जाने वाले चिन्हों को हम मात्रा कहते हैं, चिन्हों को मात्रा कहते हैं, कहते हैं। ठीक है। और साथ में स्वर के, स्वरों के लिए, स्वर के लिए प्रयोग किया जाने वाले चिन्ह को, चिन्हों को या चिन्ह को, चिन्ह लिखिए, चिन्ह को मात्रा कहते हैं। मात्रा का मतलब होता है कि स्वर, जैसे कि आप देखो, जैसे यहाँ पे मैं लिखता हूँ महान, महान, तो इसको यदि आप लिखेंगे म ह आ न, तो ये क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा, क्योंकि ये एकदम अटपटा सा लग रहा है। तो यहाँ पे अगर मात्राओं की गिनती करेंगे तो मात्राओं की गिनती बढ़ जाएगी। अब यहाँ पे ये देखिए, जितनी भी मात्राओं की बात अगर कर रहे थे तो अब जैसे महान है तो महान में देखिए म ह आ न, तो यहाँ पे ये देखो म का मतलब क्या है? म, म हलंत प्लस अ, तो अ का के लिए कोई चिन्ह नहीं होता, तो ये इसी में होता है, तो ये इसका ये हट जाता है। जब दोनों को हम हटाते एक साथ करते हैं तो हलंत हट जाता है, यानी कि अ का अपना कोई अलग से चिन्ह नहीं होता। तो म हो गया ये, और फिर क्या है? ह, तो ह हलंत प्लस आ, तो आ, जैसे कि मैंने आपको बताया है पिछली वीडियो में कि आ क्या है, एक संयुक्त व्यंजन है। आ का मतलब है अ प्लस अ, तो आ, तो इसलिए यहाँ पे ये दो मात्रा इसको गिनी जाती है और यहाँ पे ये है एक मात्रा। तो यहाँ पे ये एक मात्रा और यहाँ पे दो मात्रा है। तो म, हा और फिर है न हलंत अ प्लस अ, तो यानी कि यहाँ पे भी ये एक मात्रा हो गई। तो इस तरीके से महान में चार मात्राएं हैं और इसको साहित्यिक भाषा में इसको कहते हैं लघु, ये लघु और ये है गुरु, लघु और गुरु। तो अब जरा देख आगे देखिए मात्राएं हैं कितनी और इसका क्या प्रयोग है। एक तो प्रयोग मैंने आपको बता दिया, साहित्यिक प्रयोग होता है। साहित्य में छंदों की जो रचना की जाती है वो मात्राओं के आधार पर की जाती है। छंद कई प्रकार के होते हैं, ये आगे आने वाली वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। और अभी फ़िलहाल आप ये समझिए कि मात्राओं मात्राएँ कितनी होती है। मात्रा देखिए यहाँ पे मैं लिखता हूँ स्वर और इधर लिखता हूँ मात्राएं। मात्राएं, स्वर और इनकी मात्रा, ठीक है जी, स्वर और इनकी मात्रा। तो हम लोग जानते हैं स्वर वर्ण अ होता है, तो अ की कोई मात्रा नहीं होती, तो यानी कि इसके लिए आप कर दो जीरो, यानी कोई मात्रा नहीं है, या फिर इसको आप ऐसे खाली भी छोड़ सकते हो। फिर क्या है, आ, आ की मात्रा होती है ऐसे, ठीक है ना। ये ये जो ये जो है, ये है, ये क्या है, किसकी मात्रा है, आ की मात्रा है। फिर ये है आ की मात्रा। छोटी ई, जिसको ह्रस्व ई भी कहते हैं, तो इसकी मात्रा होती है इस तरीके से। बड़ी ई, जिसको दीर्घ ई कहा जाता है, इसको इसकी मात्रा होती है इस तरीके से। फिर है छोटा ऊ, इसकी मात्रा होती है नीचे से इस तरीके से। अब इसका जरा हम देखते हैं, जैसे कि क है तो क में कोई मात्रा नहीं लगी हुई है। फिर क में जब आ की मात्रा आप लगा देंगे तो क ऐसे लिखा और फिर इसमें ये आपने लगा दिया, ये हो गया का। क में आ की मात्रा मिल गई तो का। इसी तरीके से ख में जब आ की मात्रा लगाएंगे तो खा, और ग में आ की मात्रा लगाएंगे तो गा। इस तरीके से ये चलते जाते हैं। इसी तरीके से देखिए यहाँ पे क, फिर ये क में आ की मात्रा लग गई तो का, और क में जब छोटी की मात्रा लग जाएगी तो ये हो जाएगा की।
और इसी तरीके से ख में जब छोटी की मात्रा लग जाएगी तो ख में छोटी की मात्रा इस तरीके से लगती है, खी, खी। और फिर क में जब बड़ी की मात्रा लगेगी तो ये हो जाएगा की, और ख में बड़ी की मात्रा इस तरीके से लगेगी खी, और ये इस तरीके से आगे बढ़ते जाती है। छोटे ऊ की मात्रा इस तरीके से लगते हैं, जैसे कि क में छोटे ऊ की मात्रा इस तरीके से कु, और ख में छोटे ऊ की मात्रा ये खू, और इसी तरीके से आगे ये लिख सकते हो। इसके बाद बड़े ऊ की मात्रा की अगर बात करें तो बड़े ऊ की मात्रा ये भी नीचे की तरफ ही ऐसे लगाई जाती है, जैसे क में बड़े ऊ की मात्रा ये हो गई कु, और फिर उसके बाद ख में बड़े ऊ की मात्रा ऐसे लगती है खू। लेकिन आप ध्यान रखिए कि ये छोटे ऊ और बड़े ऊ की मात्रा जब आप र में लगाओगे तो र में ऐसे नहीं लगाया जाता है, गलत हो जाएगा, ये इसको ऐसे लगाना पड़ेगा, ठीक है, ऐसे लगाना पड़ेगा। यानी कि कह सकते हो जैसे बंदर के पूँछ होते हैं तो ऐसे ही र में ये पूँछ लगाना पड़ता है, पूँछ लगानी पड़ती है। ये र में ऊ की मात्रा, छोटे ऊ की मात्रा और बड़े ऊ की मात्रा अगर करनी हो तो ऐसे लगानी पड़ती है रू। तो ये इस तरीके से, ना कि यहाँ पे ऐसे नहीं बनाएंगे। यहाँ पे अगर आप ऐसे बना देते हैं, यहाँ पे अगर ऐसे बना देते हैं तो ये गलत हो जाएगा, तो इस बात का ध्यान रखेंगे। फिर उसके बाद अगर बात आती है री, री, तो री के लिए आप ऐसा प्रयोग करते हैं, नीचे में ही ये लगता है, जैसे क में री, री लगाएंगे तो क्री, ख्री, ख्री, ठीक है, ग्री। उसके बाद और अगर मात्राओं की अगर बात करें हम तो अब इसको मैं थोड़ा मिटाता हूँ। अब आगे देखिए तो इसके बाद है ए की मात्रा। ए के लिए आप क्या करते हो, ऐसे लगाते हो। इसके लिए आप यूज प्रयोग करते हो, जैसे क में ए की मात्रा लग जाएगी ऐसे के, ख में ए की मात्रा खे और ग में ए की मात्रा गे, इस तरीके से ये आगे चलते जाएगा। फिर ए के बाद ये है ऐ, ऐ से ऐनक, तो ऐ इसके लिए एक है प्रयोग किया जाता है और इसके लिए दो का प्रयोग किया जाता है, यानी कि इस तरीके से इसका प्रयोग किया जाता है। यह है ऐ, तो ये हो जाएगा कोई, और ख में ऐ की मात्रा ये हो जाएगा खई, और ये इस तरीके से आगे बढ़ता है। फिर है ओ, ओ, ओ की मात्रा एक ऐसे और इस तरीके से, और ये इसको ऐसे लिखते हैं जैसे क में ओ की मात्रा को, और ये, ये क्या है, ख में ओ की मात्रा खो, इस तरीके से ये आगे चलता है। फिर अगर बात करें औ की मात्रा, औ, तो अब ये जो है ना औ की मात्रा इस तरीके से लगती है जैसे एक ये ऐसे और ये ऐसे औ, तो, तो जैसे क में औ की मात्रा लग जाएगी कौ, कौ, और फिर ख में औ की मात्रा खौ, इस तरीके से ये आगे चलते जाता है। अब इसके बाद अगर बात करें तो हालांकि बारह खड़ी में आपने देखा होगा अनुस्वार और विसर्ग का भी प्रयोग कर किया जाता है, तो लेकिन ना तो ये स्वर है और ना ही ये व्यंजन है, तो इसलिए इसकी कोई, इसकी मात्राओं में गिनती नहीं होती है। यहीं तक ये आपके के पूरे पूरे ये मात्राएं हैं। तो देखिए कितनी मात्राएं हो गई, अ के लिए कोई मात्रा नहीं है, तो आ छोटी ई, आ छोटी ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ, री, ए, ऐ, ओ, औ, यानी कि दस मात्राएं होती हैं। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्ञानप्रद हुई होगी और आपने अभी तक ज़रूर देखा होगा। अगर आपने अभी तक देखा है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।